लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए सुशान्त की वो फिल्म भी आज रिलीज हो गई है जिसके बाद अब कोई भी उम्मीद नहीं कर सकते है क्योंकि ये सुशान्त की आखरी फिल्म थी जो आज सुबह से ही सोशल मीडिया पर चर्चा में थी जबकि फिल्म रिलीज हुई तो दिल बेचारा और भी ज्यादा सुर्खियों में आ गई है वैसे बहुत से लोगों ने फिल्म देख भी ली है और उसको लेकर अपनी प्रतिक्रिया भी दे दी है कि ये फिल्म कैसी है तो आये जानते है कि फिल्म देखने के बाद लोगों ने फिल्म के बारे में क्या क्या कहा है जोगिंदर टुटेजा ने ये फिल्म देखने के बाद कहा कि दिल बेचारा एक खुबसूरत आत्मिय फिल्म है और जो हर तरह से मनुरांजक है। प्रेम कहानी दिल से बुनी गई है और इसलिए जैविक है। कोई सुस्थपल नहीं है, एक रोमांटिक दिल वालों को फिल्म देखनी चाहिए देखा जाए तो इने फिल्म काफी अच्छी लगी है, क्यूंकि उन्होंने फिल्म को पाँच में से चार स्टार की रेटिंग दी है। इंडियन बॉक्स आफिस लिखते है कि दिल बेचारा खुबसूरत फिल्म है, इमोशनल से भरी हुई, खास कर दूसरे पार्ट में, दिल तोडने वाला क्लाइमेक्स, अच्छे गाने, सुशांत सिन्म, राजपूत और सनजन सांगी द्वारा जबरदस्त एक्टिंग आविशकार नामक एक दर्शक लिखते है कि दिल बेचारा देखकर पूरा किया, पिछले 20 मिनट में ऐसा लगा रहा था कि ज सुशांत ने शांदार प्रदरशन किया है, ऐसा कहते हुए उन्होंने फिल्म की काफी तारीफ की है, हलांकी उन्होंने फिल्म को पांच में से चार स्टार की जबरदस्त रेटिंग दी है, जो ये बताती है कि ये फिल्म हर किसी को देखना चाहिए, इस फिल्म को देखने क के बाद रोहित जय सवाल लिखते है कि एक बेहतरीन फिल्म एक शांदार फिल्म और एक ऐसी फिल्म जिसे देखने के बाद आपके आंसू नहीं रुकते फिल्म भी रुला देती है और सुशांत का चेहरा भी सनजनसांगी ने अपने किरदार का बाखूबी से निभाते हुए एक बेहतरीन शुरुआत की है ऐसा कहता हुए उन्होंने फिल्म को चार स्टार की रेटिंग दे डाली है